अस्सलाम वालेकुम। ना चीनी ना गुड़, Ramzan की सबसे स्पेशल ड्रिंक आज हम बनाएंगे। निहायत ही कम पैसों में बनाएंगे, हेल्दी तो है ही, साथ में टेस्टी भी है। बस एक बार बनाएं, एक महीने नहीं छः महीने तक आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। जल्दी से रेसिपी की तरफ चलते हैं। उसके लिए मैंने ये एक गड्डी पुदीना ले ली है, फ्रेश पुदीना लिया है। इसको हम अच्छे से थोड़ा सा पानी डाल के इसको ब्लेंड कर लेंगे और इसके बाद हम इसमें चीनी तो डाल नहीं रहे ना गुड़ डाल रहे हैं, तो हम लेंगे Misri. ये मैंने Misri ली है। अच्छा, मेरे साथ क्या हुआ था कि ये Misri कम हो गई थी, कम पड़ गई थी मिठास के लिए, तो मैंने थोड़ी सी इसमें चीनी भी शामिल करके Misri और चीनी को साथ ही मैंने ब्लेंडर में पीस लिया था। अच्छा, इसमें आप गुड़ बिल्कुल नहीं ले सकते वरना टेस्ट और कलर दोनों चेंज हो जाएगा। तो चीनी ले लें लेकिन आप गुड़ नहीं ले सकते। तो एक बर्तन में हम पानी डालेंगे। Ingredients क्वांटिटी आपको सारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। उसमें ये चीनी और ये जो Misri वाला हमने ब्लेंड करके रखा हुआ था ना आ, माल मसाला, उसको इस पानी में डालेंगे और इसको तार नहीं आने देना। हमने इसका शीरा बनाना है लेकिन तार वाला शीरा नहीं है। इस तरह से देखें स्टिकी हो जाए ना हल्का सा, जिस तरह से शहद होता है, हनी होता है, उस तरह बस उतना स्टिकी हो जाए, बस इतना ही हमने इसको पकाना है। उसके बाद पुदीना जो हमने ब्लेंडर में पीस के साइड में रखा था वो इसमें डाल देना है सारा। हाँ, एक कप के जितना ये पुदीना था हमारे पास जो पेस्ट बन के तैयार हुआ है, ये सारा मैंने इसमें डाल दिया है। इसको अच्छे से पकाएंगे। इसको तकरीबन आपने पाँच से सात मिनट अच्छे से पकाना है। कितना पकाना है मैं आपको बता देती हूँ। ये देखिए अभी इसकी कंसिस्टेंसी देख लें कितनी लिक्विड है, बिल्कुल पानी की तरह ही है और बिल्कुल भी गाढ़ा नहीं है। इसकी कंसिस्टेंसी हमने रखनी है जैसे बाहर से नोरस जाम शीरी वगैरह मिलते हैं ना, थोड़े से थिक होते हैं, बस इतना ही हमने इसको पकाना है, उससे ज़्यादा नहीं पकाना। अगर आप उससे ज़्यादा इसको पकाएंगे, ज़्यादा गाढ़ा करेंगे तो ये ठंडा होने के बाद जमने लगेगा, यानी शीरे जैसा होने लगेगा। तो इसलिए आपने ओवर कुक नहीं करना, बस इतना ही इसको पकाना है कि हल्का सा बस गाढ़ा हो जाए, बस इतना ही हमने पकाना है। और इससे आप क्या कर सकते हैं ना, बहुत सारी चीज़ें बना सकते हैं। एक तो सोडा भी बना सकते हैं, मैं एंड में आपको एक ड्रिंक बना के दिखाऊंगी, लेकिन इससे आप मल्टीपर्पज़ रेसिपी है ये, इससे आप सोडा भी बना सकते हैं। मतलब एक दो चम्मच एक गिलास में डालें, उसके बाद सोडा डालें कोई भी और अपना सोडा एंजॉय करें मिंट वाला। उसके अलावा आप पॉप्सिल्स भी इसकी बना सकते हैं। इस तरह से हम जामी शीरी की कुल्फ़ियाँ बनाते हैं ना, उसी तरह से हम सेम इसकी भी कुल्फ़ी बना सकते हैं। इसमें बाबची डाल के भी इस तरह भी हम इसका ड्रिंक एक बना सकते हैं, बहुत ही टेस्टी है। तो ये मैंने फ्लेम ऑफ कर दी थी जब ये इतना गाढ़ा हो गया था और ये ठंडा हुआ। मैंने आपको दिखाया कि इसके बीच में जब मैंने फिंगर इस तरह से ड्रॉ की, फिंगर की हेल्प से लाइन ड्रॉ की, तो लाइन ने थोड़ी सी स्पेस रखी, फ़ौरन ही आपस में मिल नहीं गई वो लाइन। तो बस ये ठंडा हो जाए, उसके बाद हमने इसमें Lemon juice शामिल करना है। जब आप फ्लेम पे इसको पकाएं उस वक्त आपने Lemon juice नहीं डालना, उसके अलावा जब ये गर्म है तब भी नहीं डालना, हल्का सा ठंडा हो जाए उसके बाद आप Lemon juice डालिएगा, वरना ये आपका जो शरबत है ना कड़वा होने लगेगा। तो इसमें कुछ मसाले डालेंगे जो हैं Zeera Powder, Pesi Kali Mirch, Adrak powder जो सौंठ होती है वो, Chat Masala, Kala Namak और प्लेन जो नमक होता है बस वो डालना है। इसकी वजह से हमारे जो शरबत है इसका टेस्ट दुगना तिगना बढ़ जाएगा। आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और ज़बरदस्त ही शरबत बन के तैयार होता है। मतलब आप Iftar में जो भी खाएंगे ना आप सब हज़म हो जाएगा। आप बस समोसे कचौरी जो भी कुछ खाएँ, पकौड़े वकौड़े, आ, कोई फ़िक्र नहीं है, कोई टेंशन नहीं है, आराम से हज़म होगा सब कुछ। तो इसको अब मैं ये जो हमारा शरबत था इसको मैं स्ट्रेन कर लूँगी एक अलग बॉल में, ताकि जितने भी लेमन के जो भी सीड्स वगैरह हैं, बीज हैं, वो सारे निकल जाएँ और पुदीना भी जो हल्के से पत्ते इसके रह गए हों तो वो भी सब निकल जाए, साफ़ हो जाए हमारा शरबत। थोड़े बहुत पुदीने के पत्ते मतलब रेशे से आएंगे, वो ठीक है, वो पीने में भी अच्छे लगते हैं, देखने में भी शरबत अच्छा लगता है, तो थोड़ा बहुत ठीक है, वरना अब आप इसको स्ट्रेन कर लें। तो मैंने एक बोतल ली थी ये कांच की, तो बस मैंने ये कांच की बोतल निकाल ली और पूरा नहीं, बस थोड़ा सा मैंने इसके अंदर डाला है। बाकी इसको आप किसी बोतल वगैरह में ही, एयर टाइट बोतल में आप इसको स्टोर करके रखिएगा। लेकिन लेकिन आपकी बोतल में बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए। पहले आप उसको धोएं और अच्छे से उसको ड्राई कर लें, सुखा लें, पानी की एक बूंद भी नहीं होनी चाहिए। अच्छे से जब वो ड्राई हो जाए उसके बाद आप ये सारा जो हमारा शरबत है उसमें डाल के स्टोर करके आप आराम से रख सकते हैं फ्रिज के अंदर। दो तीन महीने कहीं नहीं जाएगा, पूरे Ramzan आपके आराम से गुजरेंगे। ये मैंने थोड़ा सा कांच की बोतल में बस डाल दिया था प्रेजेंटेशन के लिए, क्योंकि मैं ज़ाहिर है इसमें तो स्टोर कर नहीं सकती। बाद में मैंने प्लास्टिक वाली आ, बोतल में सारा ये भी और वो जो बाकी का लेफ्ट ओवर था वो सब मैंने डाल लिया था। तो इसमें से बस मैंने दो चम्मच ही, मतलब एक ही चम्मच अभी तो मैंने डाला क्योंकि ये गिलास छोटा है, तो एक ही चम्मच बस मैंने ये डाला है शरबत। उसके बाद मैंने ठंडा पानी नहीं यूज़ किया, मैंने ये गर्म पानी लिया था क्योंकि मेरा गला पहले ही ठीक होने का नाम नहीं ले रहा। अगर मैं ठंडा पानी डालूंगी ना तो बस हो गया मेरे गले का तो काम तमाम। उसके अलावा ये वैसे भी रिफ़्रेशिंग है, आ, समर सब आने वाले हैं, गर्मियाँ अनकरीब ही हैं, आने वाली हैं, तो गर्मियों में ये बहुत ही ज़्यादा ठंडक देता है। वैसे भी ये जो शरबत है ठंडक ही देगा। इसमें मैंने पानी नॉर्मल ही डाला है, ठंडा नहीं डाला, लेकिन फिर भी इसकी तासीर जो है शरबत की ठंडी है, तो इसलिए मैंने फुली अवॉइड कर दिया, ठंडा पानी में बिल्कुल नहीं डाल सकती। तो अगर रेसिपी अच्छी लगी है ना तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अगर चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग रेसिपी में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।